नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, महान आचार्य शुक्रदेव ने अपनी नीति में पुरुषों के ऐसे लक्षणों के बारे में बताया है जिनसे उस व्यक्ति के व्यवहार की पहचान होती है। अर्थात व्यक्ति मूर्ख है या बुद्धिमान है, कामुक है अथवा ब्रह्मचारी है, वह व्यक्ति आगे चलकर उन्नति करेगा अथवा अधोगति, वह अपने जीवन का कल्याण करेगा अथवा विनाश करेगा। ऐसे कई प्रकार के लोगों के लक्षणों के बारे में महान आचार्य शुक्राचार्य ने अपनी नीति में बताया है। अगर आप शुक्रदेव की नीति को ध्यान से पढ़ेंगे तो आप जीवन में कभी धोखा नहीं खाएंगे और बड़ी ही सावधानी से अपने शत्रुओं का विनाश करेंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक अत्यंत कामुक व्यक्ति के लक्षणों के बारे में। ऐसा व्यक्ति दिखाई देने पर ही एक स्त्री को सावधान हो जाना चाहिए और किसी भी पुरुष को ऐसे मित्र का त्याग तुरंत ही कर देना चाहिए। अगर किसी पुरुष में ऐसे लक्षण दिखाई दे तो उस पुरुष को अपने घर पर कभी बुलाना नहीं चाहिए, अन्यथा वह पुरुष आपके घर का विनाश कर सकता है। शुक्राचार्य के अनुसार जो पुरुष स्त्रियों के हाव भाव से तुरंत ही प्रभावित हो जाते हैं अथवा किसी पराई स्त्री से आज्ञा लेकर उसका काम करते हैं और अपना महत्वपूर्ण कार्य छोड़ देते हैं, वे सबसे बड़े मूर्ख होते हैं। ऐसे पुरुष अपना तन मन धन स्त्रियों में ही लगाते हैं और स्वयं ही अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार लेते हैं। इन्हें ना ही अपने मान सम्मान की परवाह होती है और ना ही शास्त्रों और ज्ञान की। इन्हें उठते बैठते, सोते जागते स्त्री ही दिखाई देती है, अतः इनका जीवन व्यर्थ है। इनसे अच्छे तो पशु ही होते हैं जो आवश्यकता पड़ने पर ही मादा पशु के साथ सहवास करते हैं। आइए आपको बताते हैं महान आचार्य शुक्राचार्य ने एक अत्यंत कामुक व्यक्ति का वर्णन किस प्रकार से किया है। स्मरणम कीर्तनम केलिहि प्रेक्षणम गुप्त भाषणम स्वल्पाध्यवसायश्च क्रिया निवृत्तिरेव च यतन मैथुनमष्टांडम प्रवदन्ति मनीषिणः विपरीतम ब्रह्मचर्य मेत देवाष्ट लक्षणम। इस श्लोक में उस अत्यंत कामुक पुरुष के लक्षण बताए गए हैं। सबसे पहला लक्षण नारी का स्मरण। इस श्लोक के अनुसार अत्यंत कामी पुरुष सदा सर्वदा स्त्रियों का स्मरण करता है। उसके मन में सदा सर्वदा एक स्त्री की आकृति दिखाई देने लगती है। एकांत में बैठने पर वह उस स्थान पर किसी स्त्री के आने की कामना करता रहता है। उसके मन में केवल स्त्री ही बसी होती है। वह उठते बैठते सोते जागते केवल औरतों के बारे में ही विचार करता है और उसी की पूजा करने लगता है। उसे लगता है कि एकांत स्थान पर कोई स्त्री आकर उसकी कामाग्नि शांत करे। दूसरा लक्षण है स्त्रियों की चर्चा करना। अत्यंत कामी पुरुष केवल स्त्रियों के विषय में चर्चा करना पसंद करता है। उसे ना ही समाज का ज्ञान होता है और ना ही विपत्ति की परवाह। वह अपनी जिम्मेदारियों को भुलाकर सदा सर्वदा स्त्रियों के विषय में चर्चा करता है। वह स्त्रियों का गुणगान करता है, स्त्रियों के रूप और यौवन के बारे में गलत बातें करता रहता है अथवा किसी स्त्री के द्वारा ठुकराए जाने पर उसे चरित्रहीन कहकर उसके बारे में गलत बातें फैलाता है। अपने मित्रों के साथ बैठने पर भी वह अन्य स्त्रियों के बारे में बातें करता रहता है और स्त्रियों की आकृति की प्रशंसा करने लगता है। ऐसे पुरुष का उसके मित्र भी तिरस्कार करते हैं। इसलिए ऐसे पुरुष से हमेशा सावधान रहना चाहिए जो सदा सर्वदा स्त्रियों के साथ संभोग करने की बातें करता हो और स्त्रियों के रूप की प्रशंसा करता हो। तीसरा लक्षण है स्त्रियों के साथ क्रीड़ा करना। अत्यंत कामी पुरुष को स्त्रियों का साथ पसंद होता है। उसके मन में सदा ही स्त्रियों के साथ रहने की इच्छा होती है। वह स्त्रियों के पास जाने के लिए तरह तरह के बहाने ढूंढता है। जिस स्थान पर उसे स्त्री दिखाई न दे, उस स्थान पर उसका मन नहीं लगता है। उसकी कामुक प्रवृत्ति उसे स्त्री की ओर आकर्षित करती है। वह स्त्रियों से बातें करने के लिए विचित्र व्यवहार करता है। अपने मूर्ख स्वभाव के कारण वह स्त्रियों के सामने अपना पराक्रम दिखाकर उन्हें प्रभावित करने का प्रयास करता है। जिस स्थान पर स्त्रियां बैठी हो, वह उस स्थान पर जाकर उनके साथ वार्तालाप करने लगता है और अपने विचित्र व्यवहार का प्रदर्शन करता है। ऐसे पुरुष को महिलाएं अत्यंत मूर्ख समझती है। चौथा लक्षण है स्त्रियों को छिपकर देखना। अत्यंत कामुक पुरुष स्त्रियों को छिपकर देखता है, उन्हें देखकर मन में उनसे काम क्रीड़ा करने का विचार करता है। उसके लिए स्त्री केवल भोग विलास की वस्तु होती है। वो स्त्रियों के चित्र देखकर उनके साथ विहार करने के बारे में सोचने लगता है। एकांत में बैठकर वह स्त्रियों के रूप की कल्पना करने लगता है और अपने ही इंद्रियों का नाश कर डालता है। पांचवा लक्षण है स्त्री प्राप्ति की कामना। एक अत्यंत कामी पुरुष सदैव दूसरों की पत्नियों को पाने की कामना करता है। वह अपने चित्त को स्थिर नहीं रख पाता। वह दूसरों की पत्नियों को देखकर व्याकुल होता है और उन्हें प्रसन्न करने का प्रयास करता है। अतः स्त्रियों को ऐसे पुरुष के निकट कभी नहीं जाना चाहिए, अन्यथा वह अपने परिवार का विनाश कर डालती है। जो भी स्त्री ऐसे कामुक पुरुष के व्यवहार को देखकर प्रसन्न चित्त होती है अथवा प्रभावित होती है, वह अपने पति और पुत्र के जीवन को नष्ट कर डालती है, उन्हें विष खिलाकर मार डालती है। इसलिए ऐसी स्त्रियों से प्रत्येक पुरुष को सावधान रहना चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार से महान आचार्य शुक्राचार्य ने अत्यंत कामुक पुरुष के लक्षण बताए हैं। अगर आपके अंदर भी ऐसे लक्षण है तो तुरंत ही इनका त्याग करें। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में जय शुक्रदेव अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप सभी का धन्यवाद।